गुड मॉर्निंग बच्चों, गुड मॉर्निंग एवरीवन। कैसे हैं आप लोग? How are you? Hope you were waiting. So बच्चों चलो ये शुरू करते हैं। ये आपकी फर्स्ट क्लास है आज 25th August 2021 and basically we are having this editorial analysis from The Hindu in which we would be covering the grammar, vocab, spoken English and also reading skills. Right guys? तो थोड़ा विलंब से क्लास है बट इट्स ऑल राइट। शुरू करते हैं अपने वर्क को। सभी बच्चे पहुंच गए हैं, अंजू, रीना, निशी, प्रदीप, राखी जी, अंजू, विमल, ठीक है बच्चों, चलिए बहुत अच्छी बात है, सभी बच्चे ऑलरेडी वहां पे हैं। तो आज थोड़ा सा हम एक्सपेरिमेंट के तौर पे शुरू कर रहे हैं और देखना चाहते हैं बच्चों कि ये प्रैक्टिकल अप्रोच हमें कुछ ज्यादा सिखाती है या नहीं, क्योंकि earlier we were working on the words, वो वर्ड्स कैसे थे बच्चों, वो सेपरेट वर्ड्स थे, अलग से वर्ड्स थे, उन वर्ड्स को हम वर्क कर रहे थे बट उनको थोड़ा सा डेप्थ में समझना मुश्किल है, मतलब एक तरह से रटने वाली कंडीशन वहां पे ज्यादा है। लेकिन यहां पे हम एक लाइव पैराग्राफ के साथ में जो आज ही द हिंदू से करंट वाले से लिया गया है, जो आज का ही पेपर है बच्चों, तो उसमें हॉट इश्यूज भी होंगे, करंट इश्यूज भी होंगे और उसमें ऑल्सो हमारी जो करंट vocabulary है, जिसको एक्टिव vocabulary हम कहते हैं, वो भी वहां पे यूज होगी। तो हम उन्हीं के बेस पे चीजों को देखेंगे। करेक्ट एवरीवन? जी बच्चों, अच्छा ठीक है, बिल्कुल मिस नहीं हुआ है, ये पहली क्लास है बच्चों आज आपकी, मतलब द हिंदू से हम फर्स्ट टाइम। तो बच्चों लेते हैं सबसे पहले हम यहां पे दिस पर्टिकुलर पैराग्राफ। सबसे पहले हम लाइक अपनी कोटेशन को देखते हैं। कोटेशन देखो हम भूल गए, कोटेशन बच्चों हमारी है don't wait for opportunity, opportunity का वेट मत करो, क्रिएट इट, आपको इसे क्रिएट करना है। तो चलिए क्रिएट करते हैं बच्चों। और ये रहा आज का आपका पैराग्राफ, जरा ध्यान से देखेंगे। Daily Hindu editorial and vocabulary English by Janmesh sir में हम देखते हैं कास्ट काउंट्स ऑन सेंसस। हम कहां से बच्चों शुरू कर रहे हैं? हम शुरू कर रहे हैं सबसे पहले फर्स्ट वर्ड से, caste counts on census and partisan political gains. तो जरा सब बच्चे मुझे बताएंगे यहां पे कास्ट काउंट्स का मीन्स क्या होता है बच्चों। कास्ट काउंट्स जो लिखा है, what do we mean by this? एक सबसे पहला पॉइंट देखेंगे, काउंट्स यहां पे लिखा है, कास्ट काउंट्स, तो ये बच्चों प्रेजेंट इंडेफिनिट है। मैंने आपको बताया था ऑलरेडी कि जितने भी न्यूज़पेपर्स लिखे जाते हैं वो प्रेजेंट इंडेफिनिट में होते हैं। क्यों? क्योंकि घटना को इस तरह से रिप्रेजेंट करते हैं जैसे वो अभी अभी घटित हुई है, अभी अभी घटित हो रही है, है ना। तो पहली बात तो ये बच्चों कास्ट काउंट्स, हाँ जी 10 एम पे, हम इसे अभी 10 एम पे कर रहे हैं क्योंकि इससे पहले क्लास होती है और इसको तैयार भी करना होता है रीना। बाकी इसको देखते हैं।
अच्छा क्लियर नहीं है, आप इसके नीचे थोड़ा सा वो कर लीजिए, क्वालिटी को चेंज कर लीजिए। ठीक है बच्चों, तो सबसे पहले मुझे कास्ट काउंट्स बताएँगे। देखिए कास्ट काउंट्स को हम देखते हैं और इस पे वर्क करते हैं। कास्ट काउंट्स का मीन्स है कि कास्ट काउंट करती है, मतलब कास्ट का, कास्ट भी एक अच्छा रोल प्ले करती है। किस पे? ऑन सेंसस। सेंसस का मीन्स है बच्चों जिसमें हम जनगणना करते हैं, लोगों की संख्या को गिनते हैं। And partition political gains, partition का मीन्स होता है बच्चों बायस्ड, पार्टीशन का मीन्स है बायस्ड, या हम इसे कहेंगे अनफेयर, अनफेयर। तो कास्ट काउंट होती है सेंसस में तो योगदान करती हैं वो बच्चों, अनफेयर पॉलिटिकल गेन्स के लिए भी यूज होती हैं, है ना। जैसे आरक्षण का देना, रिजर्वेशन का बनाना, या फिर उसमें ज्यादा, आ, कास्ट को इंक्लूड करना, ये सबका सब क्या है, ये पार्टीशन पॉलिटिकल गेन का ही एक प्ले है, गेम्स है, राइट एवरीवन। अच्छा क्वालिटी चेंज कर लिए, ठीक है, अब सही दिख रहा है निशी, मुझे बताइए, is it all right now? अब बच्चों इसमें देखते हैं, हम अंदर की तरफ चलते हैं और इसको पढ़ते हैं। ये पैराग्राफ आपका है। अब देखो क्या क्या ची-, चीजें आपकी कवर होने वाली हैं। हम बच्चों vocabulary तो यहाँ पे करेंगे ही, we would be covering the vocabs, जिसमें एंटोनिम सिनोनिम सब कुछ होंगे, और साथ में हम कॉम्प्रिहेंशन की भी अंडरस्टैंडिंग करेंगे, हम इसको कॉम्प्रिहेंड भी करेंगे, यानी कॉम्प्रिहेंशन भी हमारा साथ साथ चलता रहेगा। तो चलिए सब बच्चे मेरे साथ वर्क करते हैं, हम इस पे वर्क करते हैं। सबसे पहला वर्ड देखो, देखो क्या लिखा है, the clamour, C L A M O U R. तो क्या आप लोग मुझे बता सकते हैं क्लेमर का मीन्स क्या है? क्या लिखा है? The clamour for a fresh caste census is getting louder in the country, है ना। बच्चों मैं आपको बता दूँ, टेन, हर टेन ईयर पे, हर टेन ईयर पे हमारे यहाँ सेंसस की जाती है, जनगणना की जाती है। जैसे लास्ट हमारी हुई थी 2011 में, तो अब कितने में होगी? 2021 में, करेक्ट एवरीवन। तो देखो कास्ट सेंसन की, सेंसस की बात हुई तो क्लेमर का मीन्स क्या बना? सब बच्चे मुझे बताएँ, C L A M O U R, clamour का मीन्स बच्चों क्या होगा यहाँ पे? The clamour for a fresh caste census is getting louder, मतलब उसकी ज-, जो मांग हो रही है वो जोर पकड़ रही है पूरे कंट्री में। तो क्लेमर का मीन्स होता है नॉइज से, अ नॉइज फॉर समथिंग, यानी कि clamour for a fresh caste का मतलब है बच्चों एक फ्रेश कास्ट सेंसस के लिए बहुत ज्यादा शोर है, एक फोर्स पैदा हो रहा है। डन, मुझे बताइए क्लेमर का मीन सब बच्चों को समझ में आया है नहीं? यानी अगर हम इस वर्ड को अलग से यहां पे लिखें तो जरा नीचे ध्यान से देखेंगे, everybody need to see here, सी, तो बच्चों क्लैमर का मीन्स बना शोर, एक शोरगुल। हाँ जी, डिमांड, शोरगुल, लेकिन ध्यान रखें क्लैमर शोर होता है, क्योंकि शोर के बिना कोई नहीं सुनता है, तो हमें शोर क्लैमर करना होता है। ठीक है बच्चों, बिल्कुल सही है, चलो समझ में आ गया है। अब देखो सब लोग, Bihar chief minister Nitish Kumar led, led का मतलब उन्होंने लीड किया, लीड की सेकंड फॉर्म, अ डेलीगेशन। तो बच्चों क्वेश्चन बनता है डेलीगेशन क्या होता है? एक्चुअली डेलीगेशन का मीन्स होता है अ ग्रुप ऑफ पीपल या डेलीगेट्स। डेलीगेट्स वो होते हैं जो उसमें फंक्शन करते हैं, वर्क करते हैं। तो देखो क्या लिखा है, led a delegation of 10 political parties of the state to meet prime minister Narendra Modi on Monday. मतलब जो बिहार के चीफ मिनिस्टर हैं उन्होंने क्या किया, उन्होंने लीड किया है एक डेलीगेशन को जिसमें 10 पॉलिटिकल, पॉलिटिकल पार्टीज के लोग हैं, और वो किससे जाके मिलेंगे? नरेंद्र मोदी जो कि प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया है। और कब मिलेंगे बच्चों? ऑन मंडे। जरा इस ऑन को देखो, मैंने आपको बताया दिन के नाम के पहले हमेशा क्या बनता है आपका ऑन, तो वो मंडे को मिलेंगे, हम कभी नहीं कहेंगे इन मंडे। मेरी बात समझ में आ रही है? अगला देखो, no political party in the country, है ना, no political party in the country has publicly opposed, किसी ने भी पब्लिकली अपोज नहीं किया, मतलब खुल के अपोज नहीं किया द डिमांड एज येट, इस डिमांड का अभी तक इस डिमांड का किसी ने भी अपोज नहीं किया है। And most have supported the call, सभी ने, ये कॉल कौन सी है? ये क्लैमर वाला, ये क्लैमर बच्चों इस समय कॉल बन के आ रही है, तो क्लैमर का अगर सिनोनिम आप यहां पे देखेंगे तो वो कॉल से बनेगा। Mister Modi listened, sorry listened, uh, sorry listened, listened to the delegation but did not open his mind on the topic. मतलब उन्होंने डेलीगेशन की बात सुनी लेकिन अपना माइंड नहीं खोला, अपनी बात जो माइंड में है उसको बाहर नहीं किया। प्रेडिक्टेबली का मतलब है बच्चों के जो प्रेडिक्टेबल है यानी कि जो होने वाला है, there will be more political mobilisation of the issue. Political mobilisation का मीन्स मैं आपको बताता हूं कि वहां पे पॉलिटिकल माथापच्ची होगी, वो आपस में सोचेंगे, सोच विचार करेंगे, इसको पॉलिटिकल मोबिलाइजेशन कहते हैं on the issue. The Bharatiya Janata Party has the advantage, मतलब एडवांटेज है किसके साथ में, भारतीय जनता पार्टी के, of being in the saddle. देखो बच्चों सैडल क्या होती है, सैडल का मीन्स एक ऊंची पोजीशन। मैं आपको बता दूं, जैसे घोड़ा होता है, ये घोड़ा देखा आपने, ये घोड़ा है बच्चों, घोड़े की कमर पे आपने देखा यहाँ सैडल लगा देते हैं, ऐसे सैडल रखी होती है ऐसे, और इस पे फिर एक पर्सन बीच में बैठता है। तो ये जो सैडल है ये गिरने नहीं देती उसको। सैडल का मीन्स है ऐसी पीक जो आपको थाम के रखे, तो इसका मीन्स है बीइंग इन द सैडल। समझ गए सैडल क्या होता है बच्चों?
And could time, could time an announcement best suited for itself, मतलब वो सैडल वाली पोजीशन पे है, टॉप पोजीशन पे है, और इस समय वो कभी भी अपना अनाउंसमेंट कर सकती है अपने फेवर में, जो उनको बेस्ट सूट करेगा। क्या ये बात क्लियर हो रही है? टाइमिंग दे होते तब आता सा। दिव्यांशी कुछ कह रही है बेटा आप, ठीक है, इसको, इसको पढ़ते हैं, अभी बात करेंगे दिव्यांशी, नो प्रॉब्लम। तो बच्चों ये बात समझ में आई? देखो मैंने आपको बताया अनाउंसमेंट वो अपने सूट को जो उन्हें बेस्ट सूट करेगा। The last time India's population was enumerated, बच्चों एनक्यूमरेटेड का मीन्स होता है, सॉरी इन्यूमरेटेड, ये जो वर्ड है इन्यूमरेटेड, इसको समझो। इन्यूमरेटेड का मीन्स होता है प्रदर्शनी लगाना, सामने दिखाना, वन बाय वन करके, ऐसे करके, ऐसे सामने, इसको न्यूमरेट कहते हैं, एक तरह से गिनना, उनको गिन के सामने प्रेजेंट करना। तो population was enumerated on the basis of caste was in 1931, यानी कि सबसे पहले 1931 में कास्ट के बेस पे की गई थी। When it was under colonial rule, आपको याद आ रहा है बच्चों कॉलोनियल रूल की हम बात करें, कॉलोनाइजेशन की बात करते हैं, ये वही कॉलोनाइजेशन है। का मतलब है जब हम english के अंडर में थे। भाई 1931 का मीन्स क्या है, वी वर नॉट इंडिपेंडेंट, हम डिपेंडेंट थे। हम किसके अंडर में थे? english के, द english के। There is a strong argument, एक स्ट्रॉन्ग आर्ग्यूमेंट है that the colonial census was about creating, वो क्या क्रिएट करने के लिए थी, एंड रेनफोर्सिंग, और रेनफोर्स करने के लिए caste and religious categories in India rather than recording them in a benign manner. ये बहुत जबरदस्त वर्ड है बिनाइन मैनर। बच्चों बिनाइन का मीन्स होता है B E N I G N, benign का मीन्स होता है पिटी को शो करना, पिटी एंड केयर को शो करना। तो क्या वो हमारी केयर करते थे इसलिए उन्होंने ऐसा किया था? नहीं, उन्होंने इसलिए किया था कास्ट बेस पे जिससे कि वो रिलीजियस फ्रेगमेंट्स बना सकें, डिफरेंट कैटेगरीज बना सकें, है ना, रिलीजन बेस पे, कास्ट बेस पे, और हमें डिवाइड कर सकें। मेरी बात पकड़ में आ रही है आप लोगों को? है, समझ में आ रही है? तो इसका मतलब है कि अगर वो डिवाइड करना चाहते तो अभी जो कॉलोनियल के बाद में हमारा प्रेजेंट सिचुएशन में हो रहा है कास्ट बेसिस, तो क्या ये डिवाइड करने वाला नहीं होगा? सोचने की जरूरत है बच्चों, वी नीड टू। इसीलिए इसमें ऊपर दिया गया कास्ट काउंट्स, कास्ट काउंट करती है। ये जो सबसे पहली लाइन दी गई दिख रही है सब बच्चों को? भाई पॉलिटिकल एजेंडा जो होता है अगर आप देखेंगे वो क्या होता है, डिवीजन का होता है, अपने प्रॉफिट को देखने का होता है। ये लिखा है पार्टीशन पॉलिटिकल गेन्स, वो क्या देखना चाहते हैं, खाली अपना गेन देखना चाहते हैं कि हमें क्या गेन हो रहा है। अगर उन्हें कुछ भी गेन नहीं हो रहा वो बिल्कुल भी इसमें हाथ नहीं लगाएँगे, उन्हें कोई मतलब नहीं है इस बात से। अब सबसे नीचे आ जाएँगे, इफेक्टिव गवर्नमेंट।
Effective governance requires robust data. Robust data का मीन्स होता है बच्चों जिसमें कोई भी त्रुटि ना हो, बिल्कुल स्ट्रॉन्ग डेटा हमें मिल जाए। ऑन द गवर्न्ड, गवर्न्ड का मीन्स है वो लोग जिनको गवर्न किया जा रहा है, यानी कि हम लोग, हम लोग जो है कॉमन पीपल है वो गवर्न्ड है। और गवर्नमेंट कौन है? मोदी जी की सरकार। The creation of the categories in itself, sorry, categories is itself a political act. ये खुद खुद ही खुद में अपने आप में एक पॉलिटिकल एक्ट है। समझ में आ रही है बात आपको कि नहीं? मुझे बताओ कितने बच्चे इतनी बात को समझ पाए हैं। अब देखो हमने इसमें कितनी बातें इसमें चेक की, यहाँ पे कितने वर्ड्स हैं। सबसे पहले बच्चों हमने क्लेमर वर्ड देखा, ये वर्ड देखो यहाँ पे क्लेमर, क्लेमर का मीन्स है मैंने कहा शोर। अगले वर्ड को हमने देखा यहाँ पे लेड, लीड की सेकंड फॉर्म। हमने बात की बच्चों डेलीगेशन की, डेलीगेशन जैसे यहाँ पे delegation of 10 political parties. तो इस वर्ड को अब हम ज्यादा बढ़िया समझ पाए हैं, डेप्थ में समझ पाए हैं। आगे हमने देखा बच्चों इसमें मोबिलाइजेशन, पॉलिटिकल मोबिलाइजेशन की बात की, याद आ रहा है आपको? पॉलिटिकल मोबिलाइजेशन की हमने बात की, प्रेडिक्टेबिलिटी की हमने बात की बच्चों, हमने इन्यूमरेटेड की बात की, कॉलोनियल रूल की बात की, रोबस्ट की बात की, रोबस्ट का मीन्स होता है स्ट्रॉन्ग जिसमें गलती ना हो, और पॉलिटिकल एक्ट की बात की। ये सारे वर्ड्स हमने देखे हैं। गवर्न्ड का मीन्स हमें समझ में आएगा और गवर्न का मीन समझ में, गवर्नेंस का समझ में आया। डन बच्चों, तो ये बात बिल्कुल ठीक है, थैंक यू सो मच। तो बच्चों ये हमारा क्या है एक सेशन। अगले सेशन पे आते हैं, जरा देखते हैं in free fall on Lebanon and its sectarian politics. सब बच्चे ध्यान से देखेंगे। इन फ्री फॉल, सबसे पहले आ जाते हैं वर्ड पे, फर्स्ट वर्ड पे हम चेक करते हैं यहाँ पे इन फ्री फॉल। फ्री फॉल का मीन्स होता है जैसे ऊपर से कोई फ्री फॉल करता हो। In free fall on Lebanon and its sectarian politics. बच्चों सेक्टेरियन पॉलिटिक्स क्या होती है जरा मुझे बताओ। सेक्ट्स में जो बटा हुआ होता है, जो किसमें बटा हुआ होता है, सेक्ट में। अगर आपको याद हो बात तो हमने एक जगह पढ़ा था लेवियाथन। देखते हैं कौन बच्चा बताया था कि लेवियाथन हमने कहां पे पढ़ा, मतलब गवर्नमेंट को लेवियाथन के रूप में शो किया गया है। बताओ हमने कहां पढ़ा था जी बच्चों? हाँ सेडल ऑल्सो, बिल्कुल ठीक है दीप्ति, बहुत अच्छे। सेडल का मीन्स भी हमें, अब देखो हमें ये पिक्चर बन गई है माइंड में, हम सेडल को कभी भूलेंगे नहीं। सेडल पीक बन गई है वहां पे। तो बच्चों ध्यान से देखो, लेवियाथन आप पढ़ते हैं किसमें? हाँ जी, इविल के रूप में, बिल्कुल सही है रीना। लेवियाथन बेसिकली एक राक्षस था, और राक्षस कहां पे था? बाइबल में। तो इसी लेवियाथन को गवर्नमेंट के रूप में बताया गया है, जायंट गवर्नमेंट के रूप में बताया गया बच्चों के गवर्नमेंट ऐसी होनी चाहिए लेवियाथन टाइप, जो कि सबको लोगों को कैप्चर कर सके, उनको पकड़ सके, स्ट्रॉन्ग शासक होना चाहिए, है ना।
और यहाँ पे ध्यान रखो, उसका कहना यह है कि लेवियाथन बच्चों सबसे बड़ी बात क्या है कि वो किसको, सेक्टेरियनिज्म को रोकता है। किसको रोकता है? ये जो वर्ड यहाँ पे लिखा है सेक्टेरियनिज्म, सेक्टेरियनिज्म, वो सेक्टेरियनिज्म को रोकता है। डन बच्चों, देखो मुझे याद जो आ रही है बात की, मैं आपको बताता हूं। हमने पढ़ा था, वो क्या खाता था, बटर खाता था, उसको जॉन लॉक लॉक में रखता था, और उसके बाद में हाँ थॉमस होब्स का है बच्चों, ये थॉमस होब्स का है, मुझे याद आ गया। थॉमस होब्स ने लेवियाथन लिखा है, इसको चेक करेंगे सब बच्चे। होब्स और यहीं पे वो हैं, कौन है हमारे, बटलर भी हैं, है ना। थॉमस होब्स का लिखा है लेवियाथन, और वही सेक्टेरियनिज्म की बात करता है, तो यही सेक्टेरियन यहाँ पे लिखा है वर्ड, सेक्टेरियन पॉलिटिक्स, यानी कि ऐसी पॉलिटिक्स जो सेक्टर में बटी हुई है, सेक्ट में बटी हुई है। सेक्ट का मीन्स होता है बच्चों हमारे रिलीजन से, किसी पर्टिकुलर रिलीजन से। हाँ थॉमस होब्स बिल्कुल ठीक है, याद आ गया बच्चों, मैंने बस इसको थोड़ा सा देखा है। हाँ लेवियाथन बुक का नेम है, एग्जैक्टली रीना, पकड़ में आ रही है थोड़ी सी बातें सब बच्चों को। तो ऐसे ही बस आपको याद करनी है सारी चीजें, ऐसे ही चीजें बच्चों आपको याद करनी है। तो चलिए फिर से वापस आते हैं इसी बात पे और शुरू करते हैं अपने वर्क को। अब देखो बच्चों इसको पढ़ते हैं ऑन लेबनान, लेबनान पे और उसके कैसे सेक्टेरियन पॉलिटिक्स पे। डन बच्चों, देखो जरा यहाँ से शुरू करते हैं। Lebanon which has been battling, बच्चों बैटलिंग का यहाँ बैटल में आईएनजी लगाई है, इसका मतलब वो लगातार संघर्ष कर रहा है। मल्टीपल क्राइज, क्राइसिस है ना, has been battling multiple crisis for the last couple of years, मतलब कुछ सालों से वो लगातार क्राइसिस से, मल्टीपल क्राइसिस से बैटल कर रहा है। Is on the brink of, ये बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है बच्चों, ब्रिंक ऑफ। तो पहला तो आपने बैटलिंग यहाँ पे देखा कि मतलब वो संघर्ष कर रहा है, बैटल लड़ रहा है, युद्ध लड़ रहा है। और दूसरा आपने देखा brink of, B R I N K, brink of, ये बहुत जबरदस्त है। ब्रिंक बच्चों होती है ऐसी ये जो बिल्कुल लास्ट में पहुँच जाए, यहाँ पे अंतिम छोर, तो उसे हम कहते हैं ब्रिंक ऑफ। का मतलब होता है लास्ट एज पे, लास्ट एज पे, ई डी जी ई कह रहा हूँ मैं, बिल्कुल मतलब किनारे पे पहुँच जाना। तो देखो is on the brink of an economic collapse, मतलब इकोनॉमिक कोलैप्स होने के कगार पे है। हिंदी में इसको कहेंगे, बेस्ट वर्ड मिल गया, ब्रिंक ऑफ का मीन्स है के कगार पे। करेक्ट बच्चों, पकड़ में आ रही है बात आपको? तो कगार पे आ गई। हाँ बिल्कुल ठीक है राखी, आपने बिल्कुल याद किया है, बहुत अच्छे।
अब देखते हैं बच्चों, the meltdown that force the country to default on its bonds. अब देखो ये बच्चों मेल्ट डाउन, मेल्ट डाउन का मीन्स होता है डिस्ट्रक्शन एक तरह से, उसका मतलब मेल्ट डाउन का मीन्स है जैसे होता है ना मेल्ट डाउन होकर चीजें खत्म हो जाती हैं, तो वो डिस्ट्रक्शन वाली कंडीशन, द डिस्ट्रक्शन या destroy that force the country to default, मतलब डिफॉल्ट का मीन्स है कि वो अपनी कही हुई बात को पूरा ना कर पाए, वो डिफॉल्ट हो जाता है, डिफॉल्टर हम उसे कहते हैं। तो कंट्री कैसे डिफॉल्ट हुई ऑन इट्स बॉन्ड, अपने बॉन्ड पे इन 2019, है ना, 2019 में क्राइसिस शुरू होता है। For the first time since its independence in 1943 was, वो क्या थी, मतलब 1943 से जब से आजाद हुआ तब से 2019 में जाके ये बात हुई है, डिफॉल्ट बनाया पहली बार। Was aggravated by last year's Beirut port blast. अगर बच्चों आपको याद हो बेरूत में एक पो-, अ, ब्लास्ट हुआ था पोर्ट पे और उसने ये सब एग्रेवेट कर दिया, मतलब इस कंडीशन को उसने एग्रेवेट का मीन्स होता है, ये जो वर्ड लिखा है बच्चों यहाँ पे A double G A, A double G R A, A double G R A V A T E, aggravate का मीन्स होता है भड़काना। जैसे आप आग में घी डालते हो तो आग में घी डालने के बाद में आग कैसी होती है, भड़क जाती है, उसको भड़का देना एक तरह से, एजिटेट करना एग्जैक्टली। तो इन्होंने इस, इसे बेरूत वाले पोर्ट ब्लास्टर ने बच्चों उसको एग्रेवेट कर दिया, भड़का दिया। The explosion that killed over 200 people, उसने लगभग 200 लोग मार दिए एंड 7000 लोग वाउंडेड हो गए, घायल हो गए बच्चों। And others in August 4 2020 is estimated to have caused, देखो यहाँ पे टू हैव कोज्ड पैसिव बना है, to have caused damage worth 15 billion dollar, 15 billion dollar की बच्चों वहाँ पे डैमेज हो गई, पकड़ पा रहे हैं। The blast has also depend, uh, depend, depend का मीन्स है गहरा कर देना, जैसे कोई घाव को गहरा कर देना, क्या गह-, गहरा कर दिया है, द कंट्रीज पॉलिटिकल क्राइसिस, इस कंट्री के पॉलिटिकल क्राइसिस को भी गहरा कर दिया है। As Lebanon has been ruled by a caretaker government ever since, मतलब हमेशा से वो कैसा एक केयर टेकर गवर्नमेंट के अंडर में, तो उसको भी इसने भड़का दिया है, उसको भी डिपेंड कर दिया है। The Mediterranean, the Mediterranean country is now refilling under, uh, reeling under, is reeling under a severe economic downturn. Downturn का मीन्स है अब उनका सीवियर डाउनटर्न चल रहा है, नीचे की तरफ जा रहे हैं, उनकी इकोनॉमी नीचे की तरफ जा रही है। और देखो बस इकोनॉमी नहीं बच्ची, मेडिसिन में भी, फूड में भी, फ्यूल शॉर्टेजेस में भी, एंड राइजिंग क्राइम्स, क्राइम बढ़ रहे हैं। समझ में आ रही है बात? मतलब वो चीजें जो कम होनी चाहिए थी वो बढ़ रही हैं और ये कम हो रही हैं।
जी बच्चों बिल्कुल सही है। Recently its central bank stated that it could no longer finance fuel imports at subsidized rates, citing depleted reserves. मतलब इसका कहना है, यहाँ पे जो सेंट्रल बैंक है उसका कहना है कि अब वो सब्सिडी नहीं दे पाएगा अपने फ्यूल पे, क्योंकि जो हमारे रिजर्व्स हैं वो घट रहे हैं। डेप्लीट का मीन्स है समाप्त हो रहे हैं। तो डेप्लीट वर्ड बहुत जबरदस्त है, डेप्लीट वर्ड भी बच्चों आपको यहाँ पे देखना है। डेप्लीट, डेप्लीट का मीन्स है समाप्त होना, खत्म होना, है ना। रिजर्व्स, फ्यूल शॉर्टेजेस, शॉर्टेजेस का मीन्स है बच्चों कमी, शॉर्टेज का मीन्स है कमी, तो कमी हैव लेड टू कैओटिक। देखो ये वर्ड बहुत जबरदस्त है, कैओटिक। कैओटिक का मीन्स होता है बच्चों जिसमें अराजकता हो, अराजकता, जहां पे रूल एंड ऑर्डर खत्म हो जाए। Chaotic scene across the country, है ना, समझ रहे हैं, पूरे कंट्री में कैसे सीन बन रहे हैं, कैओटिक कंडीशन वाले बन रहे हैं, यानी कि जिसमें रूल एंड रेगुलेशंस की कमी आ रही है। तो बच्चों देखो आपने कौन कौन से वर्ड देखे। सबसे पहला वर्ड देखा बैटलिंग, फिर आपने देखा ऑन द ब्रिंक ऑफ, यानी के कगार पे। एग्रीवेट का मीन्स है भड़काना या बढ़ाना उसको। डेप्लीट का मीन्स है विलुप्त होना, खत्म होना, है ना। देखो एक वर्ड होता है डिलीट, डिलीट का मीन्स होता है डिलीट कर देना, इरेज कर देना, जबकि डेप्लीट होता है वो खत्म हो जाना, समाप्त होना। कैओटिक, कैओटिक का मीन्स है बच्चों अराजक, अराजक होना, यानी कि जहां पे लॉ एंड ऑर्डर की कमी हो। शॉर्टेज का मीन्स आपने देखा कमी होती है, और बाकी इसमें वर्ड आप देख सकते हैं, मेडिटेरेनियन एटसेट्रा, इसको भी समझ सकते हैं। एक बच्चों यहाँ पे सिवर, सिवियर, एक जो वर्ड लिखा है आपका, ये सीवियर वर्ड है, दिस वन, इसको भी लिखा है सीवियर इकोनॉमिक डाउनटर्न। सीवियर का मीन्स होता है बच्चों तीव्र, जो बड़ी तेजी से होता है। मतलब देखो मैंने कहा कि इकोनॉमी उनकी ऐसे घट रही है, ऐसे घट रही है, देखो इकोनॉमी ऐसे जा रही है, दिख तो नहीं रही है घटती, अब ऐसे घट रही है, हमें दिख भी रही है, ओ my God, oh my God, ये जा रही है नीचे, तो ये सीवियर डाउनटर्न हो गया, जो मतलब तेजी से दिखाई दे हमें, राइट बच्चों। तो देखो ये आपने सेकंड वाला देखा है, इसी तरह से आप इसको समझ सकते हैं। अब देखो बच्चों इसको चेक कर सकते हैं, फोटो आपके सामने दी गई है, है ना। अब आप इसमें देख रहे हैं गुरु ग्रंथ साहिब को लाया जा रहा है, यानी कि हम नीचे पढ़ सकते हैं क्या लिखा है, द फेथफुल रिसीविंग, फेथफुल का मीन्स है कि लोग जो फेथफुल हैं इस धर्म के लिए रिसीव कर रहे हैं the Guru Granth Sahib flown in from Afghanistan. देखो बच्चों क्या लिखा है, फ्लोन इन, पकड़ पा रहे हैं आप लोग, मतलब जो उड़ के आया है, उड़ा के लाया गया है, flown in from Afghanistan and by the IF to New Delhi on Tuesday, on Tuesday पे आ गया। As many as 75 Afghani Sikhs and Hindus who had taken refuge in the in a Kabul Gurdwara were on the flight. मतलब लगभग कितने 75 अफगान लोग थे जिसमें हिंदू भी हैं, और वो वहां पे शरण लिए हुए थे गुरुद्वारा में। रिफ्यूज का मीन्स है बच्चों शरण लेना, and now they have come on the flight, correct बच्चों।
अब देखो कुछ वर्ड्स देखते हैं हम अपने। यहाँ पे वर्ड देखा बच्चों, सबसे पहला आपने इनकॉग्निटो। देखो इनकॉग्निटो का मीन्स होता है travelling under the other name, किसी अदर नेम के, अ, अंडर में अपने ट्रेवल को करना, किसी और के नाम से ट्रेवल करने वाला, इन, इनकॉग्निटो। इसका मीन्स है बच्चों वेश बदलना। इनकॉग्निटो अगर मैं डिस्गाइज कह दूं तो गलत नहीं है, डिस-, डिस्गाइज भी बनेगा। अगला इनकॉम्प्रिहेंसिबल, बच्चों अभी हम क्या कर रहे थे, कॉम्प्रिहेंसिबल यानी कि कॉम्प्रिहेंशन, और अगर वो इन, इन हो जाए तो इसका मतलब है जिसे समझा ना जा सके, statement which can not be understood, incomprehensible बन गया। इनकोरिजिबल, देखो कोरिजिबल जिसको सुधारा जा सके, इनकोरिजिबल जिसे ना सुधारा, one who can not be corrected. Incredible इतना जबरदस्त के अद्भुत हो, अविश्वसनीय हो, जैसे मदर का लफ्ज जो होता है हमारे लिए पॉजिटिव बात में है, नेगेटिव में नहीं है बच्चों। ये क्रेडिबल का उल्टा नहीं है बल्कि इसका मीन्स ही अलग है, that which can not be believed, मतलब इतना बढ़िया कि बिलीव ना हो, इसे हम क्या कहते हैं, इनक्रेडिबल कहते हैं, अविश्वसनीय। अब देखते हैं बच्चों इंडिफेटिगेबल। इंडिफेटिगेबल का मीन्स है जो कभी थके या हार न माने, समझ में आ रहा है, one incapable of being tired. देखो फेटिग, फेटिग का मीन्स क्या होता है बच्चों, थक जाने वाला, एबल थकने के लिए लायक, लेकिन इन का मतलब है ना थकने वाला। अगला इनडिफेंसिबल है, that which can not be defended, हाँ जैसे इनक्रेडिबल इंडिया हम कहते हैं। तो बच्चों देखो इनडिफेंसिबल, इनडिफेंसिबल का मीन्स है जिसकी रक्षा न की जा सके, और इनडिस्पेंसेबल जिसे जो इतना जरूरी है को किया ही जाएगा, उसे हम कहते हैं बच्चों इनडिस्पेंसेबल। इनडिस्पेंसेबल का मीन्स है अवश्यंभावी। और लास्ट में लिखा है बच्चों इनएविटेबल, जिसे टाला ना जा सके, इनएविटेबल, इनएविटेबल है ना, that which can not be avoided, ना टाला जा सकने वाला, ना टालने वाला, जिसको हम ना टाल सकें, वो बच्चों कैसा बन जाएगा हमारा, that would be inevitable. Getting everyone? तो देखो बच्चों इसमें आज हम एक अगला वर्ड इसमें और देखते हैं, इनएक्सप्लिकेबल, जिसको एक्सप्लेन ना किया जा सके, यानी कि with that which can not be explained. और बच्चों लास्ट में इनफोलिबल, ये वर्ड आपको करके लाना है, इनफोलिबल, इनफोलिबल आपको करके लेके आना है। तो बच्चों इसको आप TELEGRAM लिंक से देख सकते हैं, आपको मिल जाएगी आज ही कॉपी, इसके डिस्क्रिप्शन में देख सकते हैं, ठीक है जी। तो सब बच्चे मुझे एक बार बताएं, ये आज हमने वर्क किया है, वर्ड्स को हमने लाइव तौर पे जाना है, तो मुझे बताओ ये ज्यादा बेहतर है बच्चों या जो हमने पीछे किया था वो ज्यादा, मतलब ये हमारे लिए बेहतर रहेगा या नहीं? आप अपनी इस पे लाइक राय दें, अपना लाइक एक व्यू बताएं। What is your opinion on this? हाँ जी बच्चों, आप लोगों का क्या ओपिनियन है, क्या राय है इस पे?
अच्छा कभी हार न मानने वाला, चलो बहुत अच्छी बात है। अच्छा ज्यादा अच्छा है, ठीक है सीमा। बाकी बच्चे बताएँ कि ये ज्यादा अच्छा है या जो पीछे कर रहे थे वो, क्योंकि ट्रेंड जो है वो ये है, क्योंकि इससे आपके कॉम्प्रिहेंशन से लेके vocabulary भी पूरी होंगी और आप इसे समझ भी सकते हैं। अच्छा चलो ठीक है, इस इट मीन्स बेहतर है, ठीक है सीमा, रीना, जूली बिल्कुल ठीक है। ओके बच्चों, तो मैं समझ पा रहा हूं कि ज्यादातर बच्चे इसी को लाइक कर रहे हैं, तो हम इसी को ही शुरुआत कर देते हैं। अभी बच्चों क्लास आपकी कल से हम दस बज के दस मिनट से शुरू करेंगे, दस बज के दस मिनट से, हमें दस मिनट का गैप चाहिए दूसरी क्लास के लिए, तो टेन टेन पे शुरू करेंगे कल से आपका, है ना। यस बच्चों ठीक है, बिल्कुल सही है नीरज, करेक्ट बात है कि न्यूज अपडेट हमें होती रहेंगी। ठीक है प्रतीक, वेरी गुड। हाँ धीरे धीरे समझ में आ जाएँगे, ये बात पक्का है। ठीक है ऋषभ, ऑल राइट, ठीक है बच्चों, वेरी गुड, ठीक है जी, ठीक है। तो चलिए बच्चों आज इस क्लास को यहीं पे ओवर करते हैं, कल फिर मिलेंगे मॉर्निंग टेन बज के टेन मिनट पे मिलेंगे, है ना। ठीक है बच्चों, thank you so much, have a great time. इसको लाइक जरूर करें सब बच्चे, लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, ये बहुत जरूरी है बच्चों। ओके बच्चों, bye bye, have a great time.